सुनिएगा कि बहुत कमजोर होते जा रहे हैं प्रेम के धागे, सियासत में सभी ने नफरती गोले ही बस दागे। तेरी जाति मेरी जाति के चलते देश में अपने बड़ी हैं जातियां, आगे बढ़ेगा देश कब आगे। लबालब खेत हैं पर हक उन्हीं के बादलों पर हैं, निगाहें भी नहीं उनकी हमारे आंसुओं पर हैं। किसी भी जाति के हों देश में धन बल लिए हैं जो, वही सत्ता पे हैं काबिज, वही संसाधनों पे हैं, वही सत्ता पे हैं। गरीब की कौन बात करता है साहब। और मैं कवि धर्म निभाते हुए एक बात कहता हूं, हुए सपने हमारे किस लिए वीरान समझेंगे, हुआ इंसानियत का कितना ये नुकसान समझेंगे। करोड़ों लोग भूखे पेट ऐसा सोचते होंगे, वतन के रहनुमा एक दिन हमें इंसान समझेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, thank you, thank you बेटा।
Kishore ji, इस देश में गरीब की बात करने वाली जो सरकार है, मैं एक एग्जांपल दूंगा, बाकी सब लोग समझ जाएंगे। राजस्थान के अंदर हम लोग जो चिरंजीवी योजना चलाते हैं, अकेला प्रदेश है इस देश के अंदर जो गरीब आदमी को बिना उसका जाति, बिना उसका धर्म, सिर्फ एक आईडी प्रूफ देखकर 25 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस देता है। और ऐसी अनेकों अनेक स्कीम उसी पंक्ति में खड़े खड़े हुए आखिरी आदमी के लिए हम लोग लेकर आते हैं। पर हम लोगों के साथ एक समस्या रही, हम इनकी तरह वो प्रोपोगंडा नहीं करते, हम लोग लोगों के लिए काम करते हैं और लोगों के लिए जो सहूलियत की चीज़ें हैं वो उनके सामने रख देते हैं।
2013 पहली बार दिल्ली में चुनाव जीत के इंडिया अगेंस्ट करप्शन के कोख से पैदा हुई पार्टी, जो कैंडल लाइट मार्च निकालती थी भ्रष्टाचार के खिलाफ, शीला दीक्षित के खिलाफ, ये देखो जी सबूत है सब जेल में जाएंगे, कांग्रेस के सारे नेताओं के खिलाफ सबूत है सब जेल में है, सोनिया गांधी को जेल में डालो, दो दिन इंटरोगेशन करो सब कुछ पता चल जाएगा कहाँ रोम में पैसा जाता है, कहाँ यूरोप में पैसा जाता है। पहली सरकार बनाई कांग्रेस के समर्थन से, आठ महीने सरकार चली, गिर गई। चौदह में दो क्रांतिकारी काम हुए। देश में तीस साल के बाद पूर्ण बहुमत में मोदी जी की सरकार बनी या दिल्ली में पूर्ण बहुमत अड़सठ की सरकार आम आदमी पार्टी की बनी। लेकिन एशियन पेंट होता है ना, एशियन पेंट में भी एडवर्टीजमेंट ने कहा था कि दस साल तक रंग नहीं उतरेगा, तो दस साल होने वाले हैं, देखो कैसे रंग उतर रहा है।
किशोर जी, अजय भाई ने जो बातें कही वो सब ठीक लगती हैं आम आदमी पार्टी के परिवेश में,
उधर उधर सब ठीक लग रही है आपको?
लेकिन लेकिन ये जब ed अपने घर से निकलकर नारायण राणे और वो जो लुइस बर्जर शर्मा है उनके घर की तरफ जाने की कोशिश करती है, तो वहां कौन सा मोदी जी का चेक नाका है कि वो उसको पार ही नहीं कर पाती।
हाँ,
आपकी इन सारी बातों का लब्बो लुबाब तो यही निकला।
आप कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी वालों को तो ठीक है डाल दिया, डाल दिया जेल में, और दूसरों को भी डालो, अपनों को भी डालो।
देखिए, देखिए, हम तो ये कह रहे हैं अगर मैंने भ्रष्टाचार किया हो तो आप मुझे भी डाल दीजिए ना जेल में। आप मेरे लिए और कविवर के लिए आप क्यों अलग पैमाने तय करेंगे? आप भाजपा के नेताओं के लिए और विपक्ष के नेताओं के लिए अलग पैमाने क्यों तय करेंगे? सवाल सिर्फ यही है। और जहां तक इन्होंने जो घोटालों की बात की, एक बार आ जाइएगा सुप्रीम कोर्ट में, हलफनामा दायर कर दीजिएगा, क्योंकि इस देश की माननीय अदालतों ने सब में सब लोगों को बाइज्जत बरी कर दिया है।
सर एक फिल्म आई थी, उसमें एक पात्र था दुग्गल साहब, वो हर बार अलग-अलग भूमिका में नजर आते थे। आज दुग्गल साहब ये हैं, आज दुग्गल साहब वो हैं, पता नहीं कौन सी थी।
नहीं, हम भी कभी अब आजकल यही हो गए।
हाँ नहीं, अब क्या है, हर हफ्ते rahul gandhi को देखता हूं तो मुझे वो फिल्म याद आती है। अभी पी-, पीछे कुछ दिनों पहले वो बर्तन धोते हुए से दिखाई दिए। हाँ, हाँ, अब क्या करेंगे। खैर एक बात और बताऊं दूं, जीतू पटवारी एक कांग्रेस के नेता हैं, उन्होंने मध्य प्रदेश में हाथ उठा के कसम खिलवाई है कि टिकट किसी एक को मिलेगा, सारे उसको जिताएंगे। अब कविता सुनना। जीतू जी ने कसम खिलाई, टिकट एक को मिलेगी और हर कोई उसे जिताएगा। एक कसम और खिलाते कि जीतने वाला और विधायकों को लेकर भाजपा में नहीं जाएगा। और लगता है राहुल जी को महसूस हो गया है कि हार का समय नजदीक है, तभी उन्होंने सोचा होगा कि सत्ता से हाथ धोने से पहले बर्तन ही धोना ठीक है। 8-10 बैठकों के बाद इंडिया गठबंधन के नेता अपना सिर धुनेंगे, जो आपस में एक दूसरे की नहीं सुन रहे वो दूसरे को क्या सुनेंगे। कांग्रेस के चक्कर में दूसरी पार्टियों के नेता बाद में अफसोस करेंगे और हालत देखकर तो ऐसा लगता है कि चुनाव आते आते गठबंधन के आधे नेता जेल से पर्चा भरेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।